यह जो हमारा वीडियो है STA coin का, STA token का, ये मैं मजबूरन बनाने जा रहा हूँ क्योंकि बहुत लोगों को अभी भी कंफ्यूजन है। कल के कमेंट्स आपको दिखा देता हूँ कि बहुत लोगों ने बार बार यही बोला कि STA token अलग है, STA coin अलग है। तो मुझे भी एक बार कंफ्यूजन होगी, मुझे लगा कि मैंने शायद कुछ गलत तो नहीं बता दिया, लेकिन ओवरऑल फिर से मैंने और भी ज़्यादा डीप रिसर्च करी है ताकि आपको और भी ज़्यादा डिटेल्ड बता पाऊँ कि एक्चुअल में यहाँ क्या चल रहा है, क्या स्कैम चल रहा है। तो चाहे आप STA coin बोल लो, STA token बोल लो, एक ही चीज़ है, एक ही स्कैम है, बस इंटरकनेक्टेड है। आपको लग रहा होगा कि शायद दोनों चीज़ें अलग हैं, आपको हर एक चीज़ क्लियर मैं आपको इसी वीडियो में करके देने वाला हूँ। उससे पहले थोड़े से कमेंट्स में आपको बता देता हूँ। यहाँ पे बताया कि STA token जो है वो BSC scan के ऊपर है और STA coin जो वो STA scan के ऊपर है। But the thing is, STA जो टोकन है या फिर जो भी यहाँ पे कॉइन मार्केट कैप के ऊपर है STA, ये खुद भी BSC scan के ऊपर ही है। यानी कि ये भी, इसका जो एक्सप्लोरर देखेंगे ये भी bscscan.com के ऊपर ही है। यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है कि हमारा एक जो ब्लॉकचेन है वो अलग से है STA scan, लेकिन एक्चुअल में फिर भी ये जो STA coin यहाँ पे दिख रहा है जो कॉइन मार्केट कैप के ऊपर, ये है Binance Smart Chain के ऊपर। अब यहाँ पे डिफरेंस आपको जो दिख रहा होगा कि ये कॉइन कोई और है, गोल्डन सा दिख रहा है, यानी कि गोल्डन है, लेकिन एक्चुअल में जिन कॉइन में आपने इन्वेस्ट किया है, आपने स्टेक किया है, वो पर्पल दिख रहा है, यानी कि वो बिल्कुल ही अलग दिख रहा है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये एक ही चीज़ है, ये सब कुछ एक ही चीज़ है। लेकिन उससे पहले थोड़े और कमेंट्स पढ़ लेते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है कि ST token की है 21 मिलियन की सप्लाई, ST coin की है 80 मिलियन या 800 मिलियन की, 800 मिलियन की सप्लाई। अब यहाँ पे ये तो मैंने आपको कल भी बोल दिया था, जिन्होंने STA coin token बनाया है उनको भी नहीं पता कि उन्होंने अलग अलग सप्लाई डाली हुई है। यहाँ पे जो कॉइन मार्केट कैप के ऊपर है, यहाँ पे 21 करोड़ की सप्लाई बताई हुई थी, यानी कि 210 मिलियन ST coins की सप्लाई बताई हुई थी। तो मैंने भी आपको वही बताया। इसी के साथ कमेंट में ये भी लिखा हुआ है 800 मिलियन की सप्लाई है STA coin की। अब जिन्होंने ये कमेंट किया है शायद उनको भी कंफर्मेशन नहीं है कि STA coin अलग है, STA token अलग है। इतना मानता हूँ कि यहाँ पे सप्लाई का डिफरेंस है, लेकिन ये जो सप्लाई दी गई है ये वही कॉइन की सप्लाई इन्होंने अपनी अलग से बना दी 800 मिलियन कॉइन्स की। अब मैं यहाँ पे एक सच्चाई बता दूं कि ये वीडियो बहुत लंबा होने वाला है, लेकिन आपको डिटेल भी पूरी मिलने वाली है कि 21 मिलियन की एक्चुअल सप्लाई है STA token की, जो कि BSC scan के ऊपर है। पहले सच्चाई सुन लो, STA token और STA coin एक ही है। STA token की सप्लाई जो एक्चुअल में है वो 21 मिलियन की, और जो STA coin बताया जा रहा है कि ये इनका अपना है STA वालों का, जो कि ये MLM project चल रहा है, उनका बताया जा रहा है कि 800 मिलियन की सप्लाई है। तो ये पॉसिबल ही नहीं है। सबसे पहले आपको बता दूं कि ये पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि STA token की टोटल सप्लाई ही 21 मिलियन है। आप उसकी इतनी ज़्यादा सप्लाई कैसे बता दोगे कि 800 मिलियन सप्लाई इसकी है? ये मैं आपको अभी प्रूव करके बताऊंगा। अब बार बार नीचे ये भी कमेंट आ रहे थे कि आपने STA coin को STA token के साथ कंपेयर कर दिया।
तो ऐसा कुछ भी नहीं है, मैंने कंपेयर कुछ नहीं किया, एक ही चीज़ है। अब वीडियो शुरू करने से पहले एक बार फिर से बता देता हूँ टोकन क्या होता है और कॉइन क्या होता है। कॉइन वही होता है जो कि अपनी ब्लॉकचेन के ऊपर रन करता है, टोकन वो होता है जो कि किसी की ब्लॉकचेन के ऊपर रन करता है। लेकिन यहाँ पे इनका मानना यह है कि जो मैंने आपको कल के दिन बताया था STA, वो अपनी ब्लॉकचेन के ऊपर रन कर रहा है, तो इसलिए वो एक कॉइन था, लेकिन जिसमें इन्होंने इन्वेस्ट किया है वो एक टोकन है। इस चीज़ को ध्यान से सुनना, बार बार सुन लेना ताकि आपको समझ आ जाए। लेकिन सच्चाई ये है कि ये दोनों के दोनों ही टोकन है और दोनों के दोनों एक ही हैं। STA जो है ये Binance smart chain के ऊपर ही है। यहाँ पे आप कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस देख सकते हो, कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस दिया गया है जो कि अगेन BSC scan का ही है, यानी कि Binance Smart Chain के ऊपर ये टोकन बिल्ड किया गया है। अगर आप बोलते हो कि ये टोकन जो STA का अलग से है, MLM plan वाला ये अलग से है, तो ऐसा कुछ नहीं है। आपको लग रहा है कि ये इनकी अपनी ब्लॉकचेन के ऊपर बिल्ड किया गया है, तो ऐसा भी कुछ नहीं है। तो अभी हम इसकी डिटेल में जाएंगे, लेकिन चैनल पर पहली बार आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप तक आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस भी हमेशा पहुंचते रहें। और हाँ, वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दो, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपका एक लाइक ये वीडियो को उन सब तक पहुंचाएगा जो अभी भी इस भ्रम में है कि शायद टोकन अलग है, क्रिप्टो अलग है, कॉइन अलग है। शायद जो कमेंट कर रहे हैं उनको भी नहीं पता कि वो क्या कमेंट कर रहे हैं, तो इसलिए मैं ये सब सारी चीज़ें क्लियर आपको करके देना चाहता हूँ। तो शुरुआत कल से ही कर लेते हैं कि कल मैंने आपको STA का बताया, STA का सब कुछ डिटेल में बता दिया, जो कि कॉइन मार्केट कैप से हमने वहां से शुरू किया था, जो जो लिंक निकल रहा था हमने वो सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया। अब यहाँ पे BSC scan के ऊपर आते हैं तो यहाँ पे STA token आपको सामने दिख रहा है, तो STA token दिख रहा है, सप्लाई दिख रही है, होल्डर्स दिख रहे हैं, ट्रांसफर्स दिख रहे हैं, यानी कि सब कुछ यहाँ पे दिख रहा है। अगर हम इनकी इस वेबसाइट के ऊपर जाते हैं sttoken.io, जो कि यहाँ पे दी हुई है, इसके ऊपर आपको एक गोल्डन सा कॉइन दिखता है, जो कि आपको लग रहा होगा कि शायद ये वो STA नहीं है जो आप STA की बात करते हो, जो कि सॉलिड टेक्नो अलायंस टोकन होना चाहिए, शायद वो नहीं है क्योंकि ये गोल्डन टोकन है। लेकिन इसके सेंटर में जो एक S का निशान लगा हुआ है, S का जो सिंबल है, ये सेम सिंबल, यही सिंबल हर जगह पे यूज़ किया गया है। अगर हम उस वेबसाइट के ऊपर जाते हैं जिस वेबसाइट की आप बात कर रहे हैं, जो कि नेटवर्कर है। अब इसका ऑडिट भी दिया गया है, लेकिन ऑडिट में मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि वो वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा होने वाला है। इसके बाद अगर हम इनके ट्विटर के ऊपर जाते हैं तो ट्विटर के ऊपर आपको कल के दिन भी बताया था कि इनकी वही बार बार पोस्ट आ रही है कि इन्वेस्ट ना हो, कि आप इन्वेस्ट करो। फिर उसके बाद भी इन्होंने आज भी वही डाला कि आप इन्वेस्ट और करो, STA blockchain में इन्वेस्ट करो, इसमें आपको सब कुछ मिलने वाला है। अब जिन लोगों को ये लग रहा था कि ये जो गोल्डन टोकन है ये अलग है और ये जो S वाला जिसमें बहुत बड़ा पर्पल पिंक कलर का STA बना हुआ है ये अलग है, तो यहाँ पे आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी कि यहाँ पे STA token crypto का जो टोकन है, दोनों टोकन यहीं पे यूज़ किए गए हैं, यानी कि दोनों चीज़ें एक ही हैं। आप stascan.com के ऊपर चले जाओ, कहीं पे भी चले जाओ, आपको एक ही चीज़ मिल रही है, सारी डिटेल्स एक ही है। वो अलग चीज़ है कि इन्होंने ध्यान नहीं दिया, एक जगह पे सप्लाई लग दी गई है 21 मिलियन की, एक जगह पे इन्होंने नई सप्लाई 800 मिलियन की दे दी।
तो दोनों में से एक चीज़ गलत है, चाहे वो कॉइन मार्केट कैप वाली सप्लाई गलत है या फिर जो आपको पता है 800 मिलियन वाली वो सप्लाई गलत है। ये चीज़ आपको यहाँ पे क्लियर हो चुकी होगी कि ट्विटर के ऊपर यहाँ पे दोनों लोगोस दिखाए गए, दोनों कॉइन दिखाए गए, पर्पल वाला भी और गोल्डन कलर का भी। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो कल के दिन मैंने आपको बताया था कि stascan.com कि इसके ऊपर आप जाकर ब्लॉक्स चेक कर लो, यहाँ पे ट्रांजैक्शन चेक कर लो, सब कुछ आपको दिख रहा है। इसी के साथ आपको मेन चीज़ ये बताई थी कि यहाँ पे आपको दिखेगा कि बर्न इन्होंने किया 4.8 बिलियन डॉलर का STA coins का या टोकन्स का बर्न किया, और बैलेंस भी यहाँ बताया गया जो कि सप्लाई से कई गुना ज़्यादा था, यानी कि 1.2 बिलियन की सप्लाई इन्होंने बर्न कर दी। तो ये सब कुछ आपको कल बताया था, जो शायद बहुत लोगों को ये बात हजम ही नहीं हुई होगी कि ऐसा कैसे हो सकता है। तो उन्होंने सीधा सीधा ये बोल दिया कि इसका और उसका कोई लेना देना नहीं है, STA blockchain का और जो STA जो दूसरा कॉइन है टोकन है उसका तो कोई लेना देना नहीं है। अब वही चीज़ हम क्लियर करेंगे। अब आते हैं हम नई वेबसाइट के ऊपर, जो मैंने आपको नहीं कहने का मतलब मैंने आपको कल नहीं बताई थी, इसलिए मैं आज आपको ये सारी डिटेल में बताने वाला हूँ। तो जो डॉक्यूमेंट्स आपके पास होंगे आप वो खोल सकते हैं, जिसके ऊपर आपको एक ही वेबसाइट मिलने वाली है जिसका नाम है stablockchain.com। stablockchain.com के ऊपर अगर आप जाओगे तो आपको ये वेबसाइट दिखेगी जहाँ पे लिखा हुआ है create without limits, stake STA 50 million, यहाँ पे बताया हुआ है validator reward program, developer reward program. अब यहाँ पे बहुत कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ, डिटेल में बताने को। तो यहाँ पे बताया कि आप वैलिडेटर बन जाओ। वैलिडेटर मतलब जो एक ब्लॉकचेन के साथ काम करता है या फिर जो ब्लॉक्स क्लियर करता है, ट्रांजैक्शन को अप्रूव करता है प्रूफ ऑफ स्टेक के द्वारा या फिर प्रूफ ऑफ वर्क के द्वारा। यानी कि आप यहाँ पे वैलिडेटर बनेंगे अगर आप $15,000 यहाँ पे लगाते हैं या फिर $50,000 लगाते हैं या फिर 1.5 लाख डॉलर लगाते हैं। तो बहुत लोगों ने इसको रियल ब्लॉकचेन मानकर इसके ऊपर स्टे कर दिया। अब यहाँ पे सबसे पहली चीज़, जैसे कल भी आपको स्पेलिंग मिस्टेक बताई थी, यहाँ पे आप देखोगे कैंडिडेट्स के नीचे क्या लिखा है $15,000। यहाँ पे तीसरा पॉइंट दिया हुआ है वोटिंग राइट्स। वोटिंग राइट्स का इनको मतलब नहीं पता था तो इन्होंने वोटिंग राइट्स लिख दिया, VOATING। अब आपको लग रहा है कि शायद ये कहीं ना कहीं गलती कभी कभार हो जाती है, तो ऐसा कुछ नहीं है, ये बार बार ऐसे ही वोटिंग गलत लिखा हुआ है, कई जगह पे लिखा हुआ है। क्योंकि यहाँ पे अगर आप बिकम ए वैलिडेटर के ऊपर क्लिक करते हो, यहाँ पे ट्रांजैक्शन पर सेकंड बताया हुआ है कि यहाँ पे ट्रांजैक्शंस होंगी पर सेकंड, सिर्फ मतलब बताया हुआ है, इसका कोई मतलब नहीं बनता कि क्यों यहाँ पे बताया हुआ है, इसकी एक्सप्लेनेशन क्यों दी हुई है। आपने I accept के ऊपर क्लिक किया, फिर आ गया स्टेक कॉइन इनकम। अब जो लोग बोल रहे थे कि ये वाला कॉइन है या फिर ये टोकन है, तो शायद बनाने वाले को भी नहीं पता ये कॉइन है या टोकन है, ये कॉइन है या टोकन है, इनको भी नहीं पता। सच्चाई ये है कि ये टोकन है क्योंकि ये BSC scan के ऊपर बना हुआ है। चाहे आप कॉइन मार्केट कैप वाले के ऊपर चले जाओगे, गोल्डन टोकन की बात कर लो या फिर ये पर्पल वाले की बात कर लो, दोनों एक ही हैं, तो दोनों के दोनों टोकन है। यहाँ पे फिर से आपने I accept के ऊपर क्लिक कर दिया क्योंकि यहाँ पे प्रूफ ऑफ वर्क की बात करी गई थी। तीसरे नंबर पे यहाँ पे फिर आपको दिखाया जाएगा what with rights. अब यहाँ पे मैं आपको बोल रहा था कि यहाँ स्पेलिंग मिस्टेक बार बार हो गई, VOAT, तो शायद लिखने वाले को <laughs> जिसने भी वेबसाइट बनाई है तो यहाँ पे उन्होंने कंटेंट VOT डालने की जगह VOAT लिखा और वो सीधा सीधा इन्होंने सर्च किया चैट जीपीटी के ऊपर। चैट जीपीटी के ऊपर जब सर्च किया तो यहाँ पे मैंने भी ऐसा सेम सर्च किया तो सेम ही रिजल्ट आया जिसके ऊपर यही लिखा हुआ है। अब ये चीज़ ध्यान से सुनना, it seems like there might be Error in your question, मतलब आपने जो क्वेश्चन लिखा है वो गलत है, यानी कि आपने गलत स्पेलिंग डाले है। तो यहाँ पे यही चीज़ लिखी हुई है, यहाँ पे एक्सप्लेनेशन यही दी हुई है कि आपने गलत स्पेलिंग लिखे थे, वो एक्चुअल में वोटिंग राइट्स होता है, VOTING rights होता है। तो आप बताओ इस पॉइंट का कोई मतलब बनता है यहाँ पे डालने का? तो कॉपी करने वाले ने यहाँ पे कॉपी करके सीधा पेस्ट कर दिया, शायद उसको नहीं पता था कि इसका मतलब क्या बनता है, शायद पढ़े लिखे नहीं है या फिर सीधा कॉपी कर लिया। फिर I accept के ऊपर क्लिक करते हैं, फिर यहाँ पे आपकी डिटेल मांगता है। तो कोई भी प्रोजेक्ट आपसे ईमेल एड्रेस, कंट्री कभी भी नहीं मांगता, नंबर ऑफ वैलिडेटर ऐसा कुछ नहीं मांगता, पासवर्ड नहीं मांगता, मोबाइल नंबर नहीं मांगता। अगर आप एक रियल माइनिंग करने वाले हैं, रियल अगर आप एक खुद वैलिडेटर बनने वाले हैं। फिर यहाँ डेवलपर्स के नीचे ज्वाइन STA rice, ये ग्रांट रिवॉर्ड्स और इसी के साथ है डेवलपर रिवॉर्ड्स, इसके ऊपर क्लिक करते हैं, सबमिट प्रोजेक्ट, कुछ भी नहीं आ रहा। ऐसे ही सेम दूसरा भी है, अगर हम डेवलपर रिवॉर्ड्स के ऊपर जाते हैं, सबमिट प्रोजेक्ट, कुछ भी नहीं आ रहा। फिर अगर फिर से वैलिडेटर्स के ऊपर जाते हैं, फिर बिकम ए वैलिडेटर, वही 3 आ जाएंगे इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन। अगर हम एक्सप्लोरर के ऊपर जाते हैं, अब ध्यान से सुनना, एक्सप्लोरर के ऊपर जाते हैं तो एक्सप्लोरर के ऊपर क्लिक करते ही वही वेबसाइट खुल जाती है जो है stascan.com, जो मैंने आपको कल के दिन खोल के बताई थी कि यहाँ पे ये वही वेबसाइट खुलने वाली है जो खुद को एज ए STA का स्मार्ट चेन एक्सप्लोरर बता रहे हैं। और ये सारे के सारा डाटा जो भी दिया हुआ है, टोटल अकाउंट्स, ट्रांजैक्शंस, बहुत कुछ फेक है, कुछ रियल भी हो सकते हैं, पॉसिबिलिटी हो सकती है, लेकिन most of them are fake. ST का प्राइस यहाँ पे $3 बताया हुआ है, ST की सप्लाई यहाँ पे बताई हुई है 800 मिलियन। अब ये वही सप्लाई है जो मैंने आपको कल के दिन भी बताई थी, यानी कि ये सब कुछ जो भी हम कल के दिन बात कर रहे थे और जो आज बात कर रहे हैं सब कुछ सेम है। और यहाँ पे अगर आप ट्विटर के ऊपर क्लिक करोगे, टेलीग्राम के ऊपर क्लिक करोगे, कुछ भी नहीं खुलने वाला, क्योंकि शायद बिल्कुल नई वेबसाइट बनी हुई है। फिर अगर आप इकोसिस्टम के ऊपर जाते हो, ST का इकोसिस्टम, तो यहाँ पे आपको दिखा गया AI bot, STA verse. यहाँ पे मैं टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, ये सारे के सारे जितनी भी आप वेबसाइट खोलोगे, वेबसाइट में कुछ भी नहीं दिया होगा। वेबसाइट खोलोगे बिल्कुल एक सिंपल सा इंटरफेस दिखेगा जिसके ऊपर क्लिक कुछ भी नहीं होने वाला, सिर्फ फोटोज वगैरह लिखी होंगी, दी होंगी, या फिर कुछ ऐसे ही सिंपल से लिखा होगा। एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे कि STA डेक्स दिया हुआ है। ST डेक्स की वेबसाइट के ऊपर अगर हम चलते हैं तो यहाँ पे वेबसाइट खुल जाएगी और इस वेबसाइट के ऊपर यहाँ दिया हुआ है 5 STA पर USDT और प्राइस अपडेटेड कब का है, अप्रैल 10 2023, टाइम 4:30 AM UTC, यानी कि उसके बाद कभी अपडेट ही नहीं हुआ। यहाँ पे 1 वीक का देखते हैं, 1 मंथ, 1 ईयर, इस सेम ग्राफ ही दिख रहा है। अगर हम यहाँ पे वैल्यू चेंज करते हैं, STA की USDT की कोई वैल्यू चेंज नहीं हो रही है। और इस डेक्स के ऊपर सिर्फ 4 कॉइन्स ही दिए गए हैं जो कि एक्चुअल में एग्जिस्ट नहीं करते। यहाँ पे इथेरियम BNB smart chain दिया हुआ है, ये एक्चुअल में नहीं है, सब कुछ सिर्फ दिखाया हुआ है। तो आपको मैं ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि वैसे तो फेक है ही है, लेकिन आपने कभी भी ऐसा कोई भी डेक्स मिल जाए ऐसे वॉलेट कनेक्ट नहीं करना, क्योंकि वो वॉलेट ऐसा भी कनेक्ट करने के साथ साथ आपके वॉलेट को खाली भी कर सकते हैं। हालांकि ये वॉलेट नहीं है, ये सिर्फ दिखाने के लिए stadex.io बनाया हुआ है। तो यहाँ पे आपको लगभग सारी चीज़ें समझ आ चुकी होंगी। लेकिन यहाँ पे अगर हम डॉक्यूमेंट्स के ऊपर जाते हैं, वैलिडेटर डॉक्यूमेंटेशन और ब्लॉकचेन डॉक्यूमेंटेशन, ये आपको अलग अलग 2 PDFs खुली हुई दिखेंगी। जैसे कि यहाँ पे खुल गई है welcome to validator programme. अब आप बताओ कि STA coin यहाँ पे दिया हुआ है और STA coin है और इसके जो ब्लॉकचेन है वो वही सेम ही है, यानी कि एक्चुअल में BSC scan है, लेकिन दिखाया क्या हुआ है कि STA का खुद का ब्लॉकचेन है, क्योंकि इन्होंने अपनी वेबसाइट का नाम भी stablockchain.com रख दिया, जिस कारण अपने ये पर्पल टोकन को एज ए कॉइन बोल रहे हैं कि ये इनका कॉइन है।
तो यहाँ पे आपको बहुत कुछ दिखेगा कि वाई बिकम ए वैलिडेटर, आपको क्या क्या बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, इसी के साथ क्या क्या आपको यहाँ पे प्रॉफिट्स होंगे। जैसे कि $15,000 से आप शुरुआत कर रहे हो और $1.5 लाख तक आप यहाँ पे डाल के एज ए वैलिडेटर बन रहे हो, जो कि एक्चुअल में आपको नहीं पता कि आप वैलिडेटर बन भी रहे हो या नहीं बन रहे। तो इस डॉक्यूमेंट में डीपली हम नहीं जाएंगे। यहाँ पे दूसरा डॉक्यूमेंट दिया गया है जिसमें और अगेन सारी वही डिटेल्स दी गई हैं। बताया गया कि ये इनका खुद का स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट है, इनके वैलिडेटर आप बनते हैं, यहाँ पे आपको इंसेंटिव्स मिलते हैं, आप एम्बेसडर बनते हैं, इसके ऊपर आपको रिवॉर्ड्स मिलते हैं, आप यील्ड फार्मिंग करते हो, वॉलेट ऐप को यूज़ करते हैं, लेकिन वो सब कुछ सरासर गलत है। अब यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो लास्ट में बताने वाला हूँ, यहाँ पे दिया हुआ है फर्स्ट फेज शुरू होने वाला है जिसमें अगस्त 15 को प्राइस होगा $3, कि STA coin का प्राइस $3 होने वाला है। आप देख लो 4-5 दिन में $3 कैसे हो जाएगा, 10 सेंट वाला कॉइन कैसे $3 का हो जाएगा। और 30 अगस्त तक $4, फिर $4.5, फिर $5, यानी कि इस तरीके से इनके मुताबिक ये प्राइस बढ़ने वाला है। अब यहाँ पे एक अलग से जो डॉक्यूमेंट है इसमें दिया हुआ है कि आप 10 से लेकर 5000 कॉइन्स लगाओ, 50,000 तक कॉइन्स लगाओ, टाइम पीरियड रहेगा 12 महीने से लेकर 36 महीनों तक आपको बोनस मिलेगा 3 से लेकर 6%, और आपको 12 लेवल्स का रेफरल इनकम मिल रहा है। यानी कि ये टोटली MLM plan यहाँ पे सामने आ चुका है। तो मैं इसको बुरा भला नहीं बोल रहा, हो सकता है कि इसके ऊपर आपको अच्छी अर्निंग भी मिल रही हो, क्योंकि अच्छी अर्निंग मिली होगी, कॉइन ने भी अच्छा प्रॉफिट दिया होगा। ओवरऑल मैंने आपको सिर्फ यही बताना था कि ये सिर्फ वही प्रोजेक्ट है, इसमें बहुत कुछ ऐसा फिशी भी है, बहुत कुछ स्कैम करने वाला भी है जो ऑलरेडी शायद आपके साथ हो चुका है। लेकिन अगर आप सोच रहे हैं कि आने वाले समय में ये प्रोजेक्ट आगे बढ़ेगा या फिर बहुत ज़्यादा प्रॉफिट देगा, तो मुझे ऐसी श्योरिटी नहीं लगती है। लेकिन अगर आपकी इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है, इतनी बड़ी आर्मी है, तो मे बी शायद कभी पॉसिबल हो भी सकता है। लेकिन जो इतने हज़ारों करोड़ों का फंड्स जो है वो सीज़ हो चुका है, उसकी वजह से इसका जो फ्यूचर है वो बहुत डीजी दिख रहा है। तो इस वीडियो में मैंने बहुत ज़्यादा डीप जाने की कोशिश करी है, लेकिन अगर आपको इसके अलावा कोई और डिटेल चाहिए STA के बारे में या फिर किसी और कॉइन के बारे में, प्रोजेक्ट के बारे में, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करने की कोशिश करूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेटिव लगा है, प्लीज़ लाइक कर दो और शेयर कर दो अपनी पूरी टीम के साथ, अपने लीडर्स के साथ, अपने पूरे नेटवर्क के साथ, सबको समझ आए कि एक्चुअल में ये चीज़ क्या है। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आप तक मेरी नेक्स्ट वीडियोस भी हमेशा पहुंचते रहें। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।